नमस्कार साथियों, मैं भूपत सिंह राठौर स्वागत करता हूं आप सभी को All Exam Place पर। तो फटाफट जुड़ जाएं, हमारी लाइव क्लास जो स्टार्ट होने वाली है, दमदार क्वेश्चन रहेंगे आज के। मध्य प्रदेश का करंट अफेयर रहेगा 2023 वाला, ठीक है, जनवरी 2023 का करंट अफेयर है। इसके अलावा आपके जो है मध्य प्रदेश में आधुनिक इतिहास के जो है क्वेश्चन रहेंगे और इसके अतिरिक्त हमारे जो है कुछ मिक्स क्वेश्चन भी रहेंगे जो इंपॉर्टेंट पूछ लिए जाते हैं डायरेक्ट डायरेक्ट, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास आज से। सभी लोग जुड़ जाएं, सभी लोग आकर शेयर कर दें भाई, ठीक है। अपने मित्रगणों को जरूर शेयर कर दिया करो और आते से लाइक ठोक दिया करो, ठीक है। और जो बच्चा अभी तक ग्रुप में ऐड नहीं हुआ है तो वो ग्रुप में ऐड जरूर हो जाना, ग्रुप में आपका ऐड होना जरूरी रहेगा भाई, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं भैया, माता जी का नाम लेते हुए कि भाई जय माता दी। चलिए सारे काम बन जाएं आप लोगों के। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि All Exam Place का भैया ऐप डाउनलोड कर लो फटाफट, जिन लोगों ने नहीं किया हो अभी तक लॉगिन कर लो, ठीक है। डेमो क्लासेस हैं आपके अकॉर्डिंग, आपको जो भी क्लास जमती है उसकी डेमो क्लास भी आप अटेंड कर लो। साथ में अलग अलग कोर्स वहां पर दे रखे हैं, ऑफर चल रहे हैं, उन ऑफर्स का भी आप लोग लाभ उठा सकते हैं, ठीक है ना। MPPSC का भी कोर्स लॉन्च हुआ है, MPPSC Prelims का, ठीक है ना। इसके अलावा सी सेट का भी है, फॉरेस्ट का भी है, फॉरेस्ट्री का भी है, सब लोगों को सुनना चाहिए, ठीक है ना। सब लोगों के हिसाब से जो है रहेगा। तो भैया फटाफट ज्वाइन कर लो। <clears throat> फॉरेस्ट्री वगैरह अगर आप फॉरेस्ट का एग्जाम दे रहे हैं, एसएससी पटवारी दे रहे हैं, तो सबका सब रहेगा। आ जाते हैं हमारे क्वेश्चन पर। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा प्रयोगशाला कहाँ बनाई जा रही है? ठीक है, हिंदी भाषा प्रयोगशाला ये मध्य प्रदेश में बन रही है, आपको बताना है कहां पर बनाई जा रही है, रीवा, सतना, सागर या भोपाल। फटाफट बता दो भैया हिंदी प्रयोगशाला। राधे राधे भाई, जोली भाई, हमारा भी सुनिए। क्या सुने भाई आपका, बताएं, सुनाएं आप तो हम सुनेंगे बिल्कुल। जो भी आप सुनाना चाहते हैं सुनाएं, <clears throat> लेकिन क्वेश्चन के आंसर जरूर देते जाएं, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीके के भी हिसाब से हैं, mp के करंट के हिसाब से भी हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन ही देख लो भाई, हिंदी भाषा प्रयोगशाला मध्य प्रदेश में किस जिले में बनाई जा रही है? रीवा में, सतना में, सागर में या भोपाल में? ठीक है, तो फटाफट इसका उत्तर दे दें। एक उत्तर आया है सतना, ठीक है। बाकी सभी लोग देखे उत्तर देंगे भाई, ठीक है। नहीं पता है तो कोई बात नहीं, उत्तर जरूर देना है, तुक्के का भी अंदाजा लग जाएगा उससे और बहुत सारे आपको जो है ना क्लियर हो जाएंगी चीजें। एक उत्तर आ गया है रीवा का आया है, ठीक है। दो आंसर आ गए हमारे पास, सभी को आंसर देना बहुत जरूरी है। हिंदी भाषा प्रयोगशाला है ना। राजेश मीन भाई नमस्कार। चलिए रीवा आ रहा है अलग अलग उत्तर आ रहे हैं, फटाफट चलिए, बहुत अच्छी बात है, सबने उत्तर दिया है, ठीक है, लेकिन इसका राइट आंसर आपका होगा भोपाल। क्या रहेगा इसका राइट आंसर? भोपाल। याद रखना, हिंदी भाषा प्रयोगशाला भोपाल में बनाई जा रही है, क्यों? क्योंकि हिंदी यूनिवर्सिटी कहाँ पर है मध्य प्रदेश में, ये भी क्वेश्चन बनता है। अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी यूनिवर्सिटी या हिंदी विश्वविद्यालय, तो जो हिंदी विश्वविद्यालय है वो भी आपका कहाँ पर है भाई? भोपाल में है, इसलिए जो प्रयोगशाला है वो कहाँ पर? यहीं पर भोपाल में जो है बनाई जा रही है, ठीक है ना। चलिए <clears throat> याद रखेंगे, ठीक है। डी इसका आंसर होगा। भोपाल में स्थित अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय में देश की अनूठी हिंदी प्रयोगशाला की स्थापना की जा रही है। ऐसी प्रयोगशाला जिसमें स्टूडेंट शोध के साथ साथ में हिंदी अच्छे से उच्चारण करना भी सीख सकेंगे, ठीक है ना। अगर आपको लगता है आपकी हिंदी भाषा पर पकड़ कमजोर है, आपका हिंदी भाषा पर उच्चारण कम है, शब्द कम आते हैं, ठीक है ना, ठीक से बोल नहीं पाते हैं, समझ नहीं पाते हैं, तो आप इस लाइब्रेरी में जाके <clears throat> अपनी हिंदी भाषा को इंप्रूव कर सकते हैं और बोलने की प्रैक्टिस भी यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये कहाँ पर बन रही है याद रखना, भोपाल में अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय के अंतर्गत है, ठीक है ना। अब ये भी प्रश्न बनता है कि अटल बिहारी वाजपेयी जो हिंदी विश्वविद्यालय वो कहाँ पर है, तो उसका भी याद रख लेंगे आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका आज का सेकंड क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा हर्बल गार्डन कहाँ बनाया जा रहा है? मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा हर्बल गार्डन ग्वालियर में, भोपाल में, <coughs> इंदौर में या उज्जैन में? फटाफट बताएंगे आंसर। सबसे बड़ा हर्बल गार्डन जो है मध्य प्रदेश का वो आपका भैया कहां पर बनाया जा रहा है? फटाफट उत्तर देंगे आप लोग, ठीक है ना। चलिए, ग्वालियर, भोपाल, इंदौर, ठीक है ना, ये आपका उज्जैन। तो फटाफट बता दें कहां पर बनाया जा रहा है मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा हर्बल गार्डन। चलिए भाई बताएं फटाफट सभी लोग, ग्वालियर में है, भोपाल में है, इंदौर में है या उज्जैन में है? मौसम के परिवर्तन से भाई थोड़ा सा इन्फेक्शन फैला हुआ है बाहर, इसलिए सभी लोग जितने भी स्टूडेंट हैं खाने पीने पर, विशेषकर पानी पर अच्छा खासा ध्यान दें, ठीक है ना, वरना तबीयत खराब होने में ज़्यादा समय नहीं लग रहा है, ठीक है। और इस सीज़न में तबीयत खराब होना आपके लिए बहुत नुकसानदायक है, खासकर वो बच्चे जो एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो इसलिए स्वास्थ्य पर थोड़ा सा विशेष ध्यान देते रहिएगा सभी लोग। एक उत्तर आया है भोपाल, ठीक है, बाकी एक ही उत्तर आया। सभी लोगों को देखो उत्तर देना चाहिए, अंदाजा लगाओ, लॉजिक लगाया करो, ठीक है ना। भोपाल सही आंसर होगा इसका, ठीक है ना। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा हर्बल गार्डन जो है भोपाल में बनाया जा रहा है। और भोपाल वैसे सबको पता है भैया कि झीलों की नगरी बोलते हैं, पहाड़ियों से घिरी हुई शहर है, ठीक है ना। तो बहुत सुंदर जो है यहाँ पर प्राकृतिक दृश्य आपको देखने को मिलते हैं शहर के आसपास। राजधानी भोपाल में जो कलियासोत पहाड़ी है, ठीक है ना, यहाँ पर डैम बना हुआ है, कलियासोत जो डैम है, ठीक है ना, उसी पहाड़ी पर पंद्रह एकड़ जमीन पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा हर्बल गार्डन बनाया जा रहा है, ठीक है ना। हर्बल गार्डन बन रहा है भोपाल में कलियासोत पहाड़ी पर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश का पहला थैला एटीएम, थैला एटीएम कहां शुरू किया गया है? ठीक है, फटाफट बताएं, मध्य प्रदेश का पहला थैला एटीएम जो है कहां पर है? ग्वालियर है, इंदौर है, दतिया है या आपके श्योपुर में है? थोड़ा सा लॉजिक लगाओगे उत्तर आसानी से बन जाएगा, ठीक है। थैला एटीएम क्या होता है भाई? तो ऐसा एटीएम होता है जहां पर आप दस रुपए का सिक्का डालेंगे या दस रुपए का नोट डालेंगे तो वहां से आपको एक जो है इको फ्रेंडली थैला निकल के आएगा, झोला जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, जिसमें आप सामान जो है रख सकते हैं, कैरी कर सकते हैं। वो जो थैला रहेगा वो आपका इको फ्रेंडली रहेगा, ठीक है। इसके अलावा भैया उसको नष्ट करना बहुत आसान रहेगा, तो इसलिए क्या होगा, आपका पर्यावरण में प्रदूषण नहीं होगा उसकी वजह से, ठीक है। चलिए तीसरे क्वेश्चन के एक उत्तर आया है, बी आया है, इंदौर शहर, ठीक है। सभी लोग उत्तर देंगे प्रॉपर तरीके से, थोड़ा थोड़ा लॉजिक लगाकर भी आप आंसर दे सकते हो। जैसे हिंदी वाला जो था भैया सबको पता है हिंदी विश्वविद्यालय भोपाल में बना हुआ है, तो ऑब्वियसली एक लॉजिक लगा सकते थे उसमें, ठीक है। और जब भी आंसर देना हो और आंसर का करेक्ट उत्तर एकदम एक्यूरेट नहीं पता हो तो हम लॉजिक ही लगाते हैं ऑप्शन देख के, ठीक है, तभी तुक्का लगाया करो। तुक्के का मतलब ऐसा नहीं होता कि अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बोल लगा कर ठोक दिया, ठीक। <clears throat> बी सभी को इंदौर आंसर आ रहा है, ठीक है, बिल्कुल सही है भाई। इंदौर शहर, इंदौर शहर में लगा दिए गए हैं कौन से भैया? एटीएम लगे हैं, थैला एटीएम, ठीक है ना, याद रखेंगे। इंदौर शहर में थैला एटीएम लगा दिया गया है। क्यों? पर्यावरण को <clears throat> सुरक्षित रखने के प्रयास किए जा रहे हैं। मैंने कुछ दिन पहले क्लास में बताया भी था कि यहाँ पर भैया तंदूर वगैरह भी बंद करवाए जाएंगे, ठीक है ना, जिससे कि थोड़ा सा क्या होता है वायु प्रदूषण होता है, उसको भी बंद करवाया जाएगा, ठीक है ना। तो याद रखेंगे इंदौर, ठीक है, मध्य प्रदेश का पहला थैली एटीएम इंदौर जिले में लगाया गया है। इसमें दस रुपए डालकर आप पर्यावरण इको फ्रेंडली जो होता है थैला ले जा सकते हैं, ठीक है। चलिए <coughs> अगला प्रश्न है कि हाल ही में विक्रम विश्वविद्यालय में एग्जाम वॉरियर्स नामक पुस्तक के हिंदी और अंग्रेजी संस्करण का लोकार्पण किसके द्वारा किया गया है? राज्यपाल मंगू भाई पटेल के द्वारा, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा, नरोत्तम मिश्रा के द्वारा या अमित शाह के द्वारा? तो फटाफट बता दो कौन सी एग्जाम वॉरियर्स, ठीक है ना, एग्जाम वॉरियर्स नामक किताब है, कहां पर भैया? तो आप जानते हो उज्जैन में जो विक्रम विश्वविद्यालय है उस विक्रम विश्वविद्यालय में इसका लोकार्पण किया गया है। बताओ चारों में से किस व्यक्ति के द्वारा इसको लोकार्पण किया गया है। साथ में यह भी बताओ कि जो बुक है एग्जाम वॉरियर्स, ये किताब किस व्यक्ति के द्वारा लिखी गई है। बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति है, सभी लोग बहुत अच्छे से जानते हो आप लोग, ठीक है। तो ये भी आपको बताना है कि किस व्यक्ति के द्वारा ये किताब लिखी गई है, और सभी आंसर देंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है भाई, ठीक है। चौथे का ये आंसर, ठीक है, सभी लोग उत्तर देंगे। और साथ में ये भी बताते चलेंगे कि भैया किस व्यक्ति के द्वारा ये किताब जो है लिखी गई है।
नरेंद्र मोदी। चलिए ठीक, बिल्कुल सही है आंसर कि भैया नरेंद्र मोदी के द्वारा लिखी गई किताब है एग्जाम वॉरियर्स, ठीक है ना, सब बच्चों को याद रखना है और ये स्टूडेंट्स के लिए ही लिखी गई है विशेषकर, ये भी बता दूं मैं, ठीक है। ऐसे स्टूडेंट जो कि एग्जाम्स, खासकर ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स वगैरह देते हैं, थोड़े से कठिन एग्जाम जो बच्चे देते हैं, उनके लिए भैया बहुत शानदार किताब रहेगी एग्जाम वॉरियर्स, नरेंद्र मोदी के द्वारा लिखी गई है और इसका राइट आंसर ए ही रहेगा। राज्यपाल मंगू भाई पटेल के द्वारा इसका लोकार्पण किया गया है, याद रखेंगे, ठीक है ना। कहाँ से? उज्जैन के जो है आपके विक्रम विश्वविद्यालय में इसका लोकार्पण किया है, ठीक। चलिए, राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने विक्रम विश्वविद्यालय में एग्जाम वॉरियर्स नामक पुस्तक के हिंदी और अंग्रेजी दोनों संस्करण का जो है लोकार्पण किया। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा जो है लिखित पुस्तक है एग्जाम वॉरियर्स में विद्यार्थियों को स्वस्थ मन, ठीक है ना, <clears throat> इसके अलावा मस्तिष्क उमंग उल्लास के साथ परीक्षा देने व खेल, योगासन और जीवन के प्रति पॉजिटिव नजरिया के साथ सफल होने के लिए जो है सूत्र बताए गए हैं, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट्स को सलाह दूंगा कि भैया पढ़ जरूर लेना, जैसे भी जुगाड़ लगे खरीद सको, ऑनलाइन आपको जो है अवेलेबल हो तो <clears throat> इस किताब को पढ़ लेना, बहुत फायदा होने वाला है स्टूडेंट्स लोगों को इससे, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश से जो है Miss and Mister India deaf trophy किसने जीती है? डेफ ट्रॉफी किसने जीती है? याद रखना, विजेता नहीं रहे हैं, रनर अप रहे हैं, तो आपको बताना है। खुशबू पटेल, हर्ष चौहान, जयराम जाट या खुशबू पटेल और हर्ष चौहान दोनों। तो फटाफट बता दो भैया इसका उत्तर <clears throat> किसके द्वारा भैया जीता गया है मिस, ठीक है ना, मिस इंडिया आपका जो है <clears throat> Miss and Mister India trophy, ठीक है, किस व्यक्ति के द्वारा जीता गया है फटाफट बता दो। रनर अप रहे हैं, मध्य प्रदेश के हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पांचवा प्रश्न, चलिए पांचवे के उत्तर आ गया फटाफट, डी आंसर इसका जो है आ गया है, खुशबू पटेल व हर्ष चौहान, ठीक है, दोनों का उत्तर आया है। बाकी के बच्चे भी देंगे, हल्का फुल्का लॉजिक लगाओगे आंसर आसानी से बन जाते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल उत्तर आप लोगों को जो है देना ही रहता है। <clears throat> चलिए बिल्कुल सही आंसर सभी का, खुशबू पटेल व हर्ष चौहान जो है क्या रहे हैं भैया, मिस एंड मिस्टर जो है इंडिया डेफ ट्रॉफी में जो है क्या है इनको ट्रॉफी मिली है, ठीक है, रनर अप रहे हैं जो, ठीक है। हाल ही में गोवा में आयोजित दसवीं Miss and Mister Deaf India competition में इंदौर की खुशबू पटेल और हर्ष चौहान ने रनर अप ट्रॉफी जो है जीती है, ठीक है ना। और इनका संबंध कहां से आपके इंदौर शहर से है। अगला प्रश्न है भैया आपका इतिहास से कि ग्वालियर की संधि किस वर्ष हुई थी? ग्वालियर की संधि 1804 में, 1809 में, 1807 या 1824 में। फटाफट बता दो ग्वालियर की संधि, ठीक है। सीधा सिंधिया वंश पर आ गए हम लोग। <coughs> तो सिंधिया वंश में जो है इंपॉर्टेंट संधियां सब चीजें पूछी जाती हैं, इसलिए सबके जो है मिक्स क्वेश्चन बनाए गए हैं, ठीक है ना। तो सीधे इतिहास पर आ जाओ सभी लोग और साथ में आंसर देना जो है प्रारंभ करोगे, ठीक है ना। इतिहास का पहला क्वेश्चन और आज का अपना छठवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि ग्वालियर की जो संधि हुई थी वो कब हुई थी, किस वर्ष हुई थी? 1804 में, 1809, 1817 या 1824 में कब हुई थी, फटाफट बताएं। यहां से प्रश्न का क्रमांक देना जरूर चालू करें कि आपका जो आंसर है वो कौन से क्वेश्चन का आप आंसर दे रहे हैं, ठीक है। प्रश्न क्रमांक के साथ में उत्तर देंगे। साथ में ये भी पता होना चाहिए कि कोई संधि अगर हुई है तो वो स्थान के नाम से है तो कौन से स्थान पर हुई है, किस किस के मध्य हुई है, ठीक है ना। ये सभी जानकारी आपको जो है हमेशा होनी चाहिए, याद रखना, ठीक है। चलिए छठवें का सी आंसर आ रहा है, ठीक है। 1817 आंसर आया है, दो बच्चों का आंसर आया। बाकी के देखो सभी लोग दिया करो उत्तर, साथ में थोड़ी सी क्लास शेयर जरूर कर दिया करो भाई लोग, ठीक है। शेयर करोगे तो और भी ज्यादा स्टूडेंट जुड़ेंगे तो और भी ज्यादा जो है आंसर आते हैं, ठीक है। बिल्कुल सही आंसर आपका क्या है, 1817, ठीक ठीक है। तो याद रखोगे कि ग्वालियर की जो संधि है वो कब हुई है, 1817 में हुई है, बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखना है ना। दौलतराव सिंधिया के समय की घटना है। समझ लेते हैं भैया, दौलतराव सिंधिया की बात करें तो ये महादजी सिंधिया के भतीजे और आनंदराव के पुत्र थे। ये महादजी सिंधिया के बाद जो है सिंधिया वंश के शासक बने। जब शासक बने तब केवल इनकी उम्र कितनी थी, पंद्रह वर्ष की आयु थी, याद रखना है ना। शासनकाल की बात करें तो सत्रह सौ चौरानवे से लेकर अठारह सौ सत्ताईस तक जो है इनका शासन रहा है, याद रखेंगे, ठीक है। राजनीतिक घटनाक्रम की बात करें तो मार्च सत्रह सौ चौरानवे में, ठीक है ना, याद रखना, कोडरला के युद्ध में निजाम को परास्त किया था इन्होंने, ठीक है ना। अब अगर पूछ ले आपसे कि भैया कोडरला के युद्ध के बारे में बताओ, मेंस में पूछ लिया जाता है, केवल क्या पूछेगा, कोडरला का युद्ध पूछ लेगा। तो आपको क्या क्या मिल गया पॉइंट। पहली बात कि भैया किसके द्वारा लड़ा गया, ठीक है, फिर कब लड़ा गया और कौन इसमें पराजित हुआ या किस किस के मध्य जो है लड़ा गया, ठीक है। तो निजाम को इन्होंने हरा दिया था, याद रखना। फिर उसके बाद 1801 में जो है उज्जैन की लड़ाई हुई जिसमें यशवंतराव होलकर से इनका युद्ध हुआ, लेकिन ये यशवंतराव होलकर से ये पराजित हो गए थे, यहाँ पर याद रखना, ठीक है। उसके बाद फिर 1802 में जो है हादसपुर के युद्ध में जो है होलकर शासक द्वारा दोबारा से पराजित हुए, ठीक है। फिर द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध में ब्रिटिशर्स के द्वारा इनको जो है पराजय मिली, इसलिए इन्होंने क्या किया, सुरजी अर्जन गांव की संधि की। क्या, कौन सी संधि की, सुरजी अर्जन गांव की इनके द्वारा जो है संधि की गई। ये भी महत्वपूर्ण है, मेंस में एक बार ये क्वेश्चन जो है पूछा जा चुका है, सुरजी अर्जन गांव की संधि, ठीक है ना। अब इसमें वही तीन नंबर में आपको जो है लिखना रहेगा, किस किस के मध्य हुई, कहां पर हुई, ठीक है ना, कौन से युद्ध का प्रतिफल था, ये सब चीजें। 1810 में इन्होंने क्या किया भैया, उज्जैन से जो है राजधानी को परिवर्तित करके कहां पर कर लिया, ग्वालियर कर लिया, ठीक है ना, क्योंकि बार बार क्या होलकरों से युद्ध चल रहा था और होलकरों से ये पराजित भी होते जा रहे थे, ठीक है। तो इसलिए क्या करेंगे, उज्जैन से राजधानी हटा लेंगे और उज्जैन से हटाकर कहां पर स्थापित कर लेंगे, आपके ग्वालियर में जो है राजधानी स्थापित कर लेंगे। ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है आपसे कि भैया किसके द्वारा राजधानी परिवर्तित की गई। अठारह सौ पचास में अंग्रेजों के साथ जो है बुरहानपुर की संधि भी इन्हीं के द्वारा की गई थी। कौन सी, बुरहानपुर की संधि, याद रखना, ठीक है। अन्य कार्य की बात करें तो एक लश्कर नगर बसाया जो वर्तमान ग्वालियर स्थित है, ठीक है ना, वर्तमान ग्वालियर में स्थित है, याद रखना।
ग्वालियर में जो है फूलबाग और मोती महल का निर्माण इन्हीं के द्वारा करवाया गया था, याद रखना, फूलबाग और मोती महल का निर्माण, ठीक है। ग्वालियर में महाराजवाड़ा का निर्माण इनके द्वारा करवाया गया, महाराजवाड़ा बनवाया गया था आपके ग्वालियर शहर में, याद रखना। हिंदी के महान कवि जो थे पद्माकर, ठीक है ना, तो जो पद्माकर थे, पद्माकर को जो है भैया राजकीय संरक्षण इनके द्वारा प्रदान किया गया। यहां से भी प्रश्न जो है पूछा जा सकता है आप लोगों से, ठीक है। देखो इनके द्वारा कौन कौन सी प्रमुख संधि हुई तो याद रखना, सुरजी अर्जन गांव की संधि हुई, कब हुई थी भैया? दिसंबर 1803 में, ठीक है। दौलतराव सिंधिया और अंग्रेजों के मध्य हुई थी। कारण क्या था? तो द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध में जो है सिंधिया पराजित हो गए थे अंग्रेजों से, ठीक है। सिंधिया दरबार में ब्रिटिश रेजिमेंट रखी गई इस संधि के अनुसार, यानी कि संधि की शर्त यही थी कि अब ब्रिटिश रेजिमेंट जो है आपके दरबार में रखी जाएगी, ठीक है, और उसका खर्च भी कौन उठाएगा भैया, ठीक है, तो राजा ही उसका खर्च उठाने वाला रहेगा। तो ये क्या करेंगे, इन पर नियंत्रण करते रहेंगे। फिर बुरहानपुर की संधि की बात करें, बुरहानपुर की संधि आपकी कब हुई है भैया? फरवरी 1804 में। किस किस के मध्य? दौलतराव सिंधिया और अंग्रेजों के मध्य। कारण क्या था? तो दौलतराव को यशवंत राव के आक्रमण का भय लगा रहता था, ठीक। तो यशवंत राव के आक्रमण से बचने के लिए उन्होंने क्या किया भैया, अंग्रेजों से जो है संधि कर ली। वो कौन सी थी आपकी? बुरहानपुर की संधि, ठीक है ना। सिंधिया को जो है युद्ध की नीति में ब्रिटिशर्स जो है मदद करेंगे, ये संधि का काम था, ठीक है ना। यानी कि अगर युद्ध होता है तो उसमें क्या होगा, ब्रिटिशर्स भैया साथ देंगे। किसका साथ देंगे आपके भैया? सिंधियाओं का साथ देंगे, ठीक है। विशेषकर किसमें युद्ध नीति तैयार की जाएगी, आधुनिक युद्ध नीति ये लोग जानते थे अंग्रेज उसमें, ठीक है। चलिए इसके बाद ग्वालियर की संधि, ग्वालियर की संधि कब हुई है? 5 नवंबर 1817 में हुई है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना, ये मेंस में तक पूछे जाते हैं, प्री के साथ साथ मेंस में भी बहुत काम आते हैं, है ना। तो ये दौलतराव सिंधिया और अंग्रेजों के मध्य संपन्न हुई थी, याद रखना ग्वालियर की संधि। कारण क्या था? तो तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध में सिंधिया पराजित हो गए थे। दोनों पक्षों द्वारा जो है पिंडारी दमन हेतु समझौता किया, ग्वालियर रियासत को जो है मान्यता मिली और सिंधिया अब अंग्रेजों के अधीन रहेंगे, जो कि फिर कब तक रहे, सीधी सी बात है। तो याद रखना, कभी प्रश्न कर ले कोई आपसे कि भैया जो सिंधिया लोग हैं वो ग्वालियर, ग्वालियर के जो सिंधिया राजा थे वो अंग्रेजों के अधीन कब से कब तक रहे, तो याद रखना 1817 से लेकर 1947 तक जो है ये अंग्रेजों के अधीन हो जाएंगे। किस संधि के रूप में भैया? तो ग्वालियर की संधि के अनुसार, ठीक है। <clears throat> इस संधि से जो है अंग्रेज और जो है सिंधिया शासक क्या बन गए थे, मित्र बने, जो कि 47 तक बराबर रहे। चलिए याद रखेंगे। चलिए कोई बच्चा शायद पीछे भी चल रहा है बेचारा, पुराने क्वेश्चन के आंसर दे रहे हैं तीसरे का, इसलिए बोलता हूं कि जब भी लेक्चर में जोड़ो तो उसको फॉरवर्ड करके जो है बराबरी पर आ जाया करो, ठीक है ना, तो उससे क्या दिक्कत नहीं आती, फिर आप लाइव रहते हो, साथ में रहते हो। अगला है जानकोजी सिंधिया द्वितीय का वास्तविक नाम क्या था, ठीक है ना। जानकोजी सिंधिया द्वितीय का वास्तविक नाम क्या था? मुकुटराव शिंदे था, राणाजी शिंदे था, अप्पाजी भोसले था या भागीरथ शिंदे था? <clears throat> तो फटाफट बता दो।
लास्ट तक रहे, बिल्कुल सही था भाई मेरे, लास्ट तक फिर अंग्रेजों के साथ में जो है दोस्ती इनकी रही, ठीक है। फिर उसके बाद जो है भारत संघ में भी मिला लिए गए थे। तो बताओ भाई, ये जानकोजी सिंधिया जो द्वितीय थे उनका वास्तविक नाम क्या था? वास्तविक नाम क्यों पूछे जाते हैं? क्योंकि किसी भी व्यक्ति का साधारण सा नाम होता है, लेकिन याद रखना जब उसको राजा बनाया जाता है तो राजा बनने के लिए आपकी नाम में भी दम होनी चाहिए, ठीक है। सादा सिंपल नाम अगर रहेगा, सोचो किसी बच्चे का नाम राजू है, हैं, अचानक से उसको किसी देश का राजा बना दिया तो कैसा रहेगा? महाराजा राजू। हम्म किसी किसी बच्चे को जो है कालू बुलाते हैं तो महाराजा कालू, महाराजा छोटू, है, महान प्रतापी शासक छोटू महाराज, कैसे नाम चलेगा, है ना। तो इसलिए क्या किया जाता है कि साधारण नाम को जो है, ठीक है, दायित्वों के साथ में जब पद मिलता है तो उसके साथ में क्या है, उस नाम में परिवर्तित कर दिया जाता है, ठीक। तो अब आप लोग सोचो <clears throat> कि अगर किसी देश प्रदेश का अगर आपको राजा बनाया जाए तो आप भी अपने नाम में क्या परिवर्तन करने वाले हो, तो फटाफट बता दो। <clears throat> सातवें का ए आ रहा है मुकुट राव सिंधे, ठीक है। अब सोचो उनका नाम था मुकुट राव सिंधे, लेकिन यहाँ जानकोजी राव सिंधिया थोड़ा सा वजनदार नाम लग रहा था, ठीक है। तो आप लोगों को भी जो है बताना चाहिए मुझे, ठीक है। तो सब बता दें भाई कमेंट कर करके कि आपका नाम जो है उसमें आप क्या परिवर्तन करोगे। अगर आपका जो है राजपाट आपको कोई दिया जाए, आपको राजा बना दिया जाए, तो कौन सा प्रतापी नाम रखोगे? क्योंकि याद रखना वजनदार नाम होना जरूरी है। सोचो अगर आपका नाम राजू है और आप डीएसपी बन गए, डिप्टी कलेक्टर बन गए, कलेक्टर बन गए, तो कैसा नाम लगेगा, ठीक है ना। तो नाम थोड़ा सा दमदार होना चाहिए। चलिए <clears throat> चलिए, राजनीतिक कमेंट में नहीं पड़ता भाई, ठीक है ना, ध्यान रखना। हाँ, इसका राइट आंसर बिल्कुल सही है, मुकुटराव शिंदे इनका क्या था, ओरिजिनल नाम था। जब राजा बनेंगे तो जानकोजी राव सिंधिया के नाम से जो है राजपाट संभालने वाले हैं, ठीक है ना। अगला प्रश्न है, किस सिंधिया शासक या शासिका ने अंग्रेजों के सहयोग से ठगी प्रथा पर रोक लगाई थी, ठीक है ना। ठगी प्रथा को रोका किसके द्वारा गया था? जानकोजी सिंधिया के द्वारा, ठीक है ना, जानकोजी सिंधिया द्वितीय, या फिर बैजाबाई के द्वारा, ताराबाई के द्वारा, या जयाजी राव के द्वारा। तो फटाफट बता दो भैया, ठगी प्रथा इंपोर्टेंट क्यों है? एक मूवी भी आई है ठग्स ऑफ हिंदुस्तान करके, अमिताभ बच्चन की, ठीक है ना, ठग्स ऑफ हिंदुस्तान काफी पहले आ चुकी है। आमिर खान था उसमें, और आपका कौन था, अमिताभ बच्चन जो था मेन कैरेक्टर में था। हालांकि वो मूवी का दृश्य चेंज कर दिया गया, ठीक है ना, उनको बता दिया थोड़ा सा देश प्रेमी वगैरह, लेकिन जो ठगी प्रथा वाले जो ठग थे वो एक्चुअल में ऐसे नहीं थे, वो लुटेरे लोग थे, है ना। इनकी भी कहानी समझाते हैं, लेकिन पहले आप बताओ कि ठगी प्रथा को किस किस व्यक्ति के द्वारा रोका गया। एक तो अंग्रेज शामिल थे, लेकिन सिंधिया ने उसमें जो है मदद की थी, तो किस शासक या शासिका ने जो है उनकी मदद की थी? जानकोजी सिंधिया द्वितीय, बैजाबाई, ताराबाई या फिर जयाजी राव सिंधिया। फटाफट बता दें, उत्तर जरूर दें भाई, ठीक है ना। <clears throat> ठगी प्रथा को रोकने वाला शासक या शासिका कौन थी सिंधिया वंश की? <clears throat> हाँ आमिर और अमिताभ बच्चन, सही है भाई, अमिताभ अमिताभ बच्चन और आमिर खान था उसमें। आमिर खान ही था ना? हाँ आमिर खान ही था। बी आया है बैजा भाई, ठीक है। <clears throat> एक ही उत्तर आया, सब लोगों को आंसर देना है भाई, ठीक है ना, जरूरी है। अच्छा, सिंधिया शासक ही क्यों शामिल होंगे इसमें? क्योंकि जो ठगी प्रथा चलती थी, अगर आप लोगों को नहीं पता हो तो थोड़ा सा उसकी स्टोरी बता दें कि उसमें क्या था। <clears throat> जो राजमार्ग था आपका ग्वालियर से लेके आगरा तक का जो मार्ग था, उस मार्ग पर क्या है, कुछ ठग लोग जो है लूटपाट करते थे, लेकिन याद रखना वो कोई लुटेरे तो थे नहीं। <clears throat> दूसरी बात, उनकी लूट का किसी को पता भी नहीं चलता था, ठीक है। बड़ा क्लियर लॉजिक था उनका कि पुराने समय में क्या है, जो व्यापारी वर्ग जाता था तो रथ, घोड़े, तांगे और खासकर विशेषकर बैलगाड़ियों का इस्तेमाल सबसे ज्यादा होता था माल ले जाने लाने में, ठीक है। व्यापार याद रखना कि भैया दक्षिण से जो उत्तर की तरफ ही जाते थे, क्योंकि सबसे बड़े व्यापार कहाँ होते थे आपके दिल्ली और आपका आगरा जो है सबसे मेन केंद्र थे, और इनका रास्ता जो है ग्वालियर से होते हुए ही जाता था, ठीक है ना। तो यहाँ पर कुछ लोगों ने क्या काम चालू किया, ठगी का काम चालू किया था, और ये ठगी बहुत ज्यादा खतरनाक होती थी। क्या होता था इसमें कि इसमें सिंपल सी बात होती थी कि भाई जो व्यापारियों का ग्रुप जाता था, क्योंकि पहले कोई सिंगल व्यापारी कभी नहीं जाता था, लूट बहुत होती थी, ठीक है, आसान होता था लूटना, तो इसलिए क्या होते थे, ग्रुप बनाकर लोग चलते थे। अब ये ठगी वाले जो लोग थे वो आसपास के ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोग हुआ करते थे, ठीक है ना। तो वो क्या करते थे कि ग्वालियर के आसपास जैसे ही ये लोग पहुँचते थे, जैसे बुरहानपुर से बहुत सारे लोग जाते थे व्यापार करने आगरा, या आगरा से होते हुए आपके कहाँ पर जाएँगे आपके <clears throat> देखा जाए तो भैया दिल्ली तक जो जो है जाते थे, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या करते थे ये लोग ग्रामीण क्षेत्रों के कि ये अलग अलग जैसे दो दो तीन तीन का ग्रुप बनाते थे, कभी चार का कभी पाँच का, और व्यापारी के रूप में क्या करते थे, अलग अलग स्थानों से उस ग्रुप में ऐड हो जाते थे, ठीक है ना। कि हम कहाँ से हैं, तो कहीं का बोलता था हम यहाँ से हैं, हम रायसेन से हैं, हम सागर से हैं, तो इस प्रकार अलग अलग क्षेत्रों के नाम से क्या होते थे, शामिल होते थे ग्रुप में। और ये धीरे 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 अपनी संख्या बढ़ाते जाते थे और साथ में नजर रखते थे, ठीक है ना, कि कौन कहाँ पर अपना धन रखता है, किसका टेंट कहाँ पर लगता है, खाने पीने का इनका शेड्यूल क्या है, ये सभी चीजों पर विशेष ध्यान रखते थे। और ये इनका ग्रुप जो है धीरे धीरे क्या होता था, बढ़ता जाता था। और जैसे ही ग्वालियर से आगे की तरफ ये लोग बढ़ते थे तो बीच में रास्तों में जब रात को रुका करते थे तो क्या करते थे ये भैया, इनने पूरा प्लान तैयार कर लिया, सभी लोग एक साथ शामिल हो गए हैं, तो अब ये क्या करेंगे, काउंटिंग कर ली किसके पास कितना धन है। और रात को क्या करते थे, खाने के जो समय होता था, व्यवहार तो बना ही लेते थे अच्छा खासा, तो खाने में शामिल हो जाते थे। और खाने में क्या करते थे, भाँग वगैरह मिला देते थे, नशीले पदार्थ जो होते हैं वो मिला दिया। अब खाना खा के आदमी बढ़िया तरीके से सो जाता था रात में। और ये फिर क्या करते थे, ये उनका जो है मर्डर करते थे। और मर्डर केस करते थे तो जो रुमाल होता है, ठीक है, उस रुमाल के बीच में सिक्का रख लिया, सिक्का रख के उसको घुमा के और उसी सिक्के से जो है गला घोंट देते थे लोगों का, ठीक है। अब सभी लोग मर गए। <clears throat> उसके बाद क्या किया, बढ़िया तरीके से लूटा और साथ में गड्ढे किए। अब इतनी मेहनत कौन करे, सबको इतना लंबा चौड़ा गड्ढे करके दफनाने का दिया। क्या करते थे, घुटने के यहाँ से घुटने तोड़ दिए हथौड़े से, ठीक है ना, और शरीर के जो हड्डियाँ तोड़ के उसको फोल्ड कर देते थे शरीर को, और क्या कर दिया अभी ये जमीन में उसको दफना दिया, ठीक है।
<clears throat> आप जंगलों में ले जाके इधर उधर जाके जो है दफना दिया, सारा सामान गायब कर दिया, टेंट वेंट हटा दिए, जला दिए। अब क्या होता था कि किसी को पता भी नहीं चलता था कि यहाँ पर कोई लूटमार हुई है, क्योंकि कोई ना तो लाश मिलती थी, ना खाली टेंट मिलते थे, ना बैलगाड़ी मिलता था, ना कुछ मिलता था। यानी कि ग्रुप निकला है लेकिन आगरा पहुँचा नहीं है, बीच में ही कहीं वो अचानक से गायब हो जाता था। ये सब जो है चलता रहता था। यही थी आपकी ठगी प्रथा। फिर क्या हुआ <clears throat> कि धीरे धीरे जब भैया इन लोगों की हिम्मत बढ़ी, संख्या भी बढ़ी, तो जो अंग्रेज टुकड़ियाँ आती थी, ठीक है, अब अंग्रेज टुकड़ी आ रही, मान लो एक टुकड़ी में सौ अंग्रेज आ रहे हैं या अंग्रेज का कोई अधिकारी आ रहा है तो अधिकारियों के साथ में उनकी पूरी टुकड़ी चल रही है, तो ये उनके साथ भी सेम काम करने लगे। अब जब सेम काम करने लगे तो भैया अधिकारी जो है अंग्रेज चलते थे वहाँ से, ठीक है, आगरा से ग्वालियर के लिए निकले, ग्वालियर पहुँचे ही नहीं है, तो बीच में भैया ढूँढने के लिए जब सेना जाती थी तो कुछ नहीं मिलता था। तो ये बड़ी समस्या थी। लेकिन इस चीज की कहीं ना कहीं अंग्रेजों को खबर लगी और फिर सिंधिया शासकों ने और इन्होंने प्लान करके जो है इस ठगी प्रथा को जो है बंद कराया था। याद रखना, जो मेन इसका जो मुखिया था उसका नाम मुझे याद नहीं है, ठीक है ना, लेकिन उस व्यक्ति को जब पकड़ा गया था उसको सजा मौत दे दी गई थी। उस व्यक्ति का रुमाल और वो सिक्का जिससे कि हजारों लोगों के गले घोंटे गए थे, वो आज भी याद रखना लंदन में रखा हुआ है, ठीक है ना, बाकायदा म्यूजियम उसको बनाकर रखा हुआ है। कभी सर्च करना तो उस कॉइन और वो रुमाल आपको दोनों देखने को मिल जाएँगे। उस एक ही कॉइन और रुमाल से जो है हजारों लोगों के गले घोंट दिए गए थे, ठीक है ना। तो इसका बिल्कुल राइट आंसर सही आएगा आपका बैजाबाई, ठीक है। यही थी शासिका, याद रखना, जिन्होंने क्या है पूरी प्लानिंग करवाई थी और इन्हीं की प्लानिंग से जो है सिपाही लोगों को साधारण व्यापारी के रूप में जो है भेजा जाता था, ठीक है, हथियारों से लैस करके। और जब ठगी प्रथा वाले लोग इनके साथ जुड़ते थे तो ये उनको पकड़कर मार देते थे। जब धीरे धीरे ये चीजें हुई तब जाके ठगी प्रथा जो है समाप्त हुई थी, याद रखना, है ना। तो बैजाबाई जरूर नाम याद रखना, इनके द्वारा ही अंग्रेजों के साथ मिलकर जो है ठगी प्रथा को समाप्त किया गया था, ठीक। <clears throat> चलिए जानकोजी सिंधिया द्वितीय समझ लेते हैं, इनका मूल नाम क्या था, मुकुटराव सिंधिया था। शासनकाल की बात करें तो 1827 से लेकर 32 तक इनका शासन रहा है बैजाबाई के संरक्षण में, क्योंकि उम्र कम थी। उसके बाद <clears throat> 42 से लेकर 43 तक स्वायत्त शासन इनके द्वारा किया गया था, है ना। बैजाबाई कौन, तो भैया याद रखना दौलतराव की पत्नी थी, ठीक है ना। इन्होंने इन्हें गोद लेकर जो है जानकोजी राव के नाम से जो है जून 1827 में जो है क्या बना दिया था, इनको शासक बनाया था। किसको, जानकोजी सिंधिया को, ठीक है। ये इनका मूल नाम क्या था भैया, मुकुटराव सिंधे, ठीक है। अल्पवयस्क होने के कारण क्या है, बैजाबाई ने संरक्षिका के तौर पर काम किया। बाद में बैजाबाई के जो है बढ़ते प्रभाव के चलते जानकोजी ने विलियम बेंटिंक से सहायता मांगी एवं इसी क्रम में अंग्रेजों ने बैजाबाई को उज्जैन भेजकर संपूर्ण शक्तियाँ जो है जानकोजी राव को जो है सौंप दी, ठीक है ना। तो बाद में भैया बैज, जो बैजाबाई होंगी उनको कहां पर भेज देंगे, उज्जैन भेज देंगे शासन पद्धति से हटाकर, ठीक है। अठारह में क्या हुआ, इनके बाद इनकी मृत्यु हो गई और जयाजी सिंधिया जो है अगला शासक बनाए गए थे, याद रखना, ठीक है। बैजाबाई की बात करें तो ये दौलतराव सिंधिया की पत्नी थी। इन्होंने जानकोजी राव सिंधिया की संरक्षा के तौर संरक्षिका के तौर पर काम किया। कर्नल स्लीमन व मैक्स लाइट के सहयोग से जो है ठगी ठगी प्रथा पर इनके द्वारा रोक लगाई गई है ना। इसके अलावा बनारस में गंगा किनारे सिंधिया घाट बनवाया एवं ग्वालियर में जो है बैजाताल का निर्माण इनके द्वारा करवाया गया था, ठीक है। तो भैया याद रखना, बनारस में सिंधिया घाट जो अभी भी अवस्थित है, सिंधिया घाट बनारस का, ठीक है, वो बैजाबाई के द्वारा बनवाया गया था, याद रखना, ठीक है। और साथ में जो बैजा तालाब जो है, ठीक है, ग्वालियर में, वो बैजा ताल या बैजा तालाब जो है वो भी इन्हीं के द्वारा जो है निर्मित करवाया गया था। बाद में क्या हुआ, अंग्रेजों ने इन्हें जानकोजी राव द्वितीय के संरक्षण से हटा के सीधा कहां, उज्जैन जो है भैया इनको भेज दिया था, याद रखेंगे। फिर 1832 से लेकर अठारह सत्तावन तक ये ग्वालियर से बाहर ही रही। अठारह सत्तावन की क्रांति के समय इनका ग्वालियर वापस आगमन हुआ एवं इन्होंने ब्रिटिश विरोधी नीति अपनाकर क्रांतिकारियों का सहयोग भी इनके द्वारा दिया गया। यह भी प्रश्न पूछा जाता है भैया कि कौन से सिंधिया शासक या शासिका थी जो अठारह सत्तावन की क्रांति के समय अंग्रेजों के विरुद्ध थी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जय विलास पैलेस का निर्माण किसने करवाया था? जय विलास पैलेस, इसका निर्माण किसने करवाया था? जानकोजी सिंधिया द्वितीय, बैजाबाई, ताराबाई या जयाजी राव? फटाफट बता दो इसका उत्तर भी। अभी ठाकुर भाई धन्यवाद अच्छा पढ़ाने के लिए। भाई देखो हम तो हमारा काम कर रहे हैं, ठीक है, रिस्पॉन्स करना आप लोगों का काम है। हम तो हमेशा बोलते हैं कि देखो बहुत अच्छा कभी नहीं होता है, बस अच्छा हो सकता है, लेकिन कमियां हमेशा रहती हैं। इसलिए तो आप लोगों से पूछता रहता हूं मैं कि अगर कोई कमी हो तो जरूर बताओ, कोई सलाह देना हो, मशवरा देना हो तो जरूर दिया करो, है ना। कमेंट में दे सकते हो, नॉर्मल लेक्चर देखते हो तो उसके कमेंट बॉक्स में दे दो, या आप ग्रुप में ऐड अगर हो गए हो तो आप ग्रुप में भी अपना जो है सजेशन दे सकते हो, ठीक है। <clears throat> चलिए बता दें भाई, जय विलास पैलेस का निर्माण किसने करवाया था? इसके पहले भी मैंने लाइव क्लासेस ली हैं एग्जाम्स के पहले, तो याद रखना क्वेश्चन फंसते हैं, इसलिए क्लास को अच्छे से ध्यान से देख लो। बहुत सारे प्रश्न यार बता रहा हूं मैं, MP के सभी प्रश्न आपके यहीं सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। मॉडल इसी तरीके से तैयार करते हैं। <clears throat> सबसे ज्यादा क्वेश्चन की उम्मीद इस बार इतिहास से है, साथ में करंट पूछते हैं तो करंट भी हम कवर कर रहे हैं, ठीक है। चलिए डी आ रहा है भाई इसका आंसर नाइन का डी आंसर आ रहा है, ठीक है ना, जयाजी राव, ठीक है। मैं बता दूं, ठीक है, जयाजी राव बिल्कुल सही है, क्योंकि उस समय राजा ये थे और बैजाबाई संरक्षिका थी, ठीक है ना, तो सी और डी दोनों रहेगा। लेकिन <clears throat> अगर राजा का नाम है, देखो कहीं भी कोई भी क्वेश्चन है, राजा कोई है और उसका कोई संरक्षक या संरक्षिका है, भले ही काम संरक्षक या संरक्षिका ने करवाया हो, वो राजा के नाम से ही जाना जाएगा। लेकिन ऑप्शन में अगर राजा का नाम ना हो तो भैया उसके संरक्षक या संरक्षिका का नाम अगर है तो उसको क्लिक कर दो। लेकिन अगर राजा का नाम है तो याद रखना कि सबसे पहले आपको क्या करना है, राजा के नाम से ही सभी चीजें बनाई जाती हैं, ठीक है ना। तो जयाजी राव सिंधिया क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। किसी किसी किताब में आपको बैजाबाई भी देखने को मिल जाएगा कि इनके द्वारा करवाया गया था, ठीक है। लेकिन वो राज शासन तो इन्हीं का था ना, तो इसलिए आपका डी आंसर सही रहेगा, जयाजी राव सिंधिया, ठीक है। याद रखना जयाजी राव सिंधिया ये जानकोजी राव द्वितीय सिंधिया के दत्तक पुत्र थे। शासनकाल <clears throat> तिरतालीस से लेकर छियासी, मूल नाम जो था भागीरथ शिंदे का क्या था, मूल नाम था।
संरक्षण की बात करें तो आरंभ में क्या है, छोटी आयु होने के कारण क्या कृष्ण राव के बाद जो है ताराबाई के अधीन जो है इन्होंने शासन संचार जो है शासन किया था, ठीक है ना। यहाँ पर मैं बता दूं बैजाबाई ना होकर इसका क्या ताराबाई याद रखना है ना, ताराबाई सी वाला, ठीक है। ताराबाई के संरक्षक में इन्होंने काम किया था, याद रखेंगे, ठीक है। अठारह सौ इक्यावन जो है दिनकर राव को अपना दीवान बनाया। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो विद्रोह हुआ इन्हीं के समय, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखना। पूछा जा सकता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जो है भैया सिंधियाओं में शासक कौन था, किसका शासन था, तो याद रखोगे इन्हीं का शासन था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में। क्या हुआ था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में, सबको पता है कि डायरेक्ट जो है प्रत्यक्ष इन्होंने जो है किसकी, अंग्रेजों की सहायता की थी, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से थोड़ी बहुत जो है क्रांतिकारियों को भी इन्होंने क्या है सहारा दिया था, लेकिन हाँ प्रत्यक्ष रूप से अंग्रेजों की मदद की थी इनके द्वारा, ठीक है। सांस्कृतिक उपलब्धियों की बात करें तो ग्वालियर में इनके द्वारा निर्मित जो स्थापत्य हैं, ठीक है, कौन कौन से हैं भैया, तो याद रखना अठारह सौ चौहत्तर में जयविलास महल का निर्माण करवाया गया था इनके शासनकाल में, ठीक है। इसके अलावा जल विहार, कंपू कोठी, ठीक है ना, इसके अलावा राजमहल तालाब और कौन सा गोरखी द्वार जो है इन्हीं के द्वारा बनवाए गए थे या इन्हीं के शासनकाल में जो है तैयार करवाए गए थे, याद रखना, ठीक है ना। तो अठारह सौ चौहत्तर में जयविलास महल, ठीक है, इसके अलावा भैया जल विहार, कंपू कोठी, राजमहल तालाब और गोरखी द्वार, ये बहुत पूछे जा सकते हैं क्वेश्चन है ना, कि कंपू कोठी कहां पर है या किसके शासनकाल में बनवाया गया, ये सभी चीजें, ठीक है। इसके अलावा शास्त्रीय संगीत में ग्वालियर घराने का जो है विकास इन्हीं के समय पर हुआ था, ये भी याद रखोगे, ठीक है ना। चलिए इसके अलावा भैया <clears throat> तबला वादक जो थे जोराव सिंह, वो इन्हीं के दरबार में थे। अठारह सौ सत्तावन की भूमिका की बात करें तो इन्होंने प्रत्यक्ष सहयोग अंग्रेजों का किया, अप्रत्यक्ष सहयोग किसका, क्रांतिकारियों को किया था। क्यों? अपने जो मंत्री थे दिनकर राव, उनके कहने पर ये अपना जो है कोषालय ग्वालियर में छोड़कर आगरा चले गए थे। जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जब भड़की तो अंग्रेज और साथ में सिंधिया शासक भी सबको पता है ग्वालियर छोड़कर कहां चले गए थे, आगरा चले गए थे, ठीक है। लेकिन भैया जब दिनकर राव जो कि इनके मंत्री थे, उनके कहने पर इन्होंने एक काम अच्छा किया था उस समय कि जो कोषालय था उस कोषालय को ये क्या कर गए थे, छोड़ गए थे और खुला छोड़ गए थे, उसकी चाबियां सौंप गए थे किसको भैया, दिनकर राव को। तो इससे क्या हुआ कि क्रांतिकारियों को जो है, ठीक है ना, धन संपदा की थोड़ी प्राप्त हुआ, तो उससे क्रांति में थोड़ा सा क्या रखा, घी डाला गया उससे, ठीक है ना। तो याद रखेंगे, तो ये थोड़ा इन्होंने अच्छा काम किया। हाँ, लेकिन भैया क्रांति के समय अंग्रेजों के साथ में ये भी कहां पर जाकर छुपना पड़ा था इनको, तो याद रखना आगरा में जाकर इनको जो है शरण लेनी पड़ी थी, ठीक है। चलिए इसके अलावा अमरचंद बाठिया की बात करिए, ग्वालियर महाराज की याद रखना कोषाध्यक्ष थे उस समय, है ना, कोषाध्यक्ष रहे हैं, इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कोषागार की चाबी जो है लक्ष्मीबाई को इनके द्वारा ही सौंपी गई, ठीक है ना। तो जो कोषागार की चाबी थी अमरचंद बाठिया ने भैया सीधी किसको दे दी थी, याद रखना लक्ष्मीबाई को जो है चाबियां सौंप दी थी। ब्रिटिश द्वारा इनको जो है फांसी की सजा भी दे दी गई थी बाद में, ठीक है ना। तो इनको फांसी की सजा भी दी गई थी, किसको भैया, अमरचंद बाठिया को। याद रख लेना, हो सकता है थ्री मार्कर में ही आपसे मेंस में पूछ ले तो उत्तर आपको बन जाना चाहिए कि कौन थे क्या थे।
इसके बाद आती है ताराबाई, तो ये जानकोजी राव की पत्नी जिन्होंने भागीरथ राव की संरक्षिका के तौर पर भी यह कार्य किया, याद रखना, ठीक है। जयविलास पैलेस ग्वालियर में अवस्थित सुंदर महल जो कि पाश्चात्य शैली में बना है, इनके द्वारा ही बनवाया गया था, याद रखना। लेकिन मैंने जैसा बताया कि भैया राजा का नाम जरूर आएगा इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दसवां <clears throat> कि मध्य प्रदेश में पहली बार सिंचाई विभाग की स्थापना किस वर्ष की गई थी, ठीक है, बता दीजिए भैया। मध्य प्रदेश में पहली बार सिंचाई विभाग की स्थापना 1900, 1902, 1905 या 1907, तो फटाफट बता दें पहली बार सिंचाई विभाग की जो है स्थापना किस समय की गई थी। वो भी सिंधिया शासकों के द्वारा ही की गई थी, ये भी बता दूं, ग्वालियर में ही की गई थी, ये भी बता दूं, पर आपको समय बताना है कि कौन से सन में की गई थी। चलिए <clears throat> दे दीजिए आंसर कि मध्य प्रदेश में पहली बार सिंचाई विभाग की स्थापना किस वर्ष की गई थी, किस वंश में की गई थी, किस क्षेत्र में या जिले में की गई थी, सब पूछा जा सकता है ना। जिला पूछे तो ग्वालियर आएगा, ठीक है, राजा का या वंश का पूछे तो आपका कौन सा वंश आने वाला, सिंधिया वंश आएगा, <clears throat> ठीक है। सन पूछा जाता है तो सन आपको बताना रहेगा, तो सन आपका बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है ना। 1905 में पहली बार सिंचाई विभाग की स्थापना मध्य प्रदेश में किसी ने की थी, तो याद रखना वो इस सन में की गई थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि किस शासक के समय भाप से बिजली बनाने का कार्य किया गया था, किससे भाप से बिजली बनाने का कार्य किया गया था, उस शासक का नाम बताओ। ये भी ग्वालियर में हुआ था, है ना, सिंधिया शासकों के मध्य। माधवराव द्वितीय, जानकोजी द्वितीय, ठीक है, जयाजी राव या दौलत राव। फटाफट बता दो भैया <clears throat> कि किस शासक के शासनकाल में भाप के द्वारा जो है बिजली बनाने का कार्य पहली बार किया गया था पूरे मध्य प्रदेश में, याद रखेंगे। माधवराव द्वितीय के शासनकाल में, जानकोजी द्वितीय, ठीक है ना, या फिर जयाजी राव के समय या दौलत राव सिंधिया के समय। तो फटाफट बता दो भाप से बिजली बनाने का काम किस व्यक्ति के समय पर हुआ था पहली बार। ग्यारहवा का आंसर आया है ए, माधवराव द्वितीय, ठीक है। सभी लोग उत्तर देंगे भाई, जितने लोग जुड़े हैं सभी लोगों को आपको आंसर देना रहेगा, ठीक है। और लास्ट तक क्लास जरूर देखा करो, क्योंकि एक बार अगर क्लास आप लोग छोड़ देते हो तो फिर वो क्लास आप नहीं देखोगे कभी भी, और महत्वपूर्ण प्रश्न आपके जो है छूट जाएंगे, ठीक है। लगन आपको लगानी पड़ेगी तभी भैया आपको रिजल्ट मिलने वाला है। ग्यारहवें का ये बिल्कुल सही आंसर है आपका भैया। माधवराव द्वितीय के समय ही पहली बार क्या हुआ था, भाप से बिजली का निर्माण किया गया था, सबको पता होना चाहिए। अगला बहुत महत्वपूर्ण, बहुत कॉमन क्वेश्चन, जॉर्ज कैसला भवन जो है, ठीक है ना, जॉर्ज कैसल भवन कई जगह पर कैसला भी लिखा रहता है, ठीक है ना, जॉर्ज कैसला, तो वो कुछ भी हो, जॉर्ज कैसल हो, जॉर्ज कैसला भवन हो, वो भैया किस जिले में स्थित है बता दो। बांधवगढ़, शिवपुरी, ग्वालियर या आपका मंडला। जॉर्ज कैसल भवन। <clears throat> जॉर्ज कैसल भवन किस जिले में स्थित है, फटाफट बता दो। बांधवगढ़, शिवपुरी, ग्वालियर या आपका मंडला। बारहवां क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है मेंस के लिए भी और प्री के लिए भी। कॉमन क्वेश्चन है, पूछा भी गया है अलग अलग एग्जाम में इसके जो है आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, कहाँ पर है, ठीक है ना। एक पूछा जाता है किस नेशनल पार्क के अंतर्गत आता है ये, माधव राष्ट्रीय उद्यान, बिल्कुल सही है, ठीक है ना, सही है भाई, बी राइट आंसर है, शिवपुरी में है। और कौन सा माधव जो नेशनल पार्क है उसके अंदर जो है पहाड़ी पर बना है जॉर्ज कैसल भवन, बिल्कुल सबके उत्तर सही है, ठीक है ना। तो याद रखना भैया कहाँ पर है आपके, शिवपुरी में स्थित है, शिवपुरी में है ना। कौन सा माधव नेशनल पार्क के अंदर है, ठीक है, उसके अंतर्गत आता है और कहां पर पहाड़ी के ऊपर जो है बना हुआ है ना। माधव राव सिंधिया द्वितीय के समय की घटना है, अठारह सौ छिहत्तर में भैया ग्वालियर में, ठीक है ना, इनका जन्म हुआ। इनके पिता पिताजी का नाम था जयाजी राव सिंधिया, इनकी माता जीजाबाई सिंधिया, है ना। शासनकाल अठारह सौ छियासी से लेकर उन्नीस सौ पच्चीस तक इन्होंने क्या है शासन किया है, ठीक। इसके अलावा भैया <clears throat> कैंसिल ऑफ रेजिडेंसी के अधीन शासन किया इन्होंने कितना, छियासी से लेके अठारह सौ चौरानवे तक भैया जो आपकी रेसिडेंसी तैयार होती थी उसके अधीन काम किया। फिर स्वायत्त शासन इन्होंने कब किया था, अठारह सौ चौरानवे से लेकर उन्नीस सौ पच्चीस तक स्वायत्त शासन इनके द्वारा किया गया है, उन्नीस सौ पच्चीस तक याद रखना है ना। केंद्रीय प्रशासन को जो है गतिशीलता प्रदान करने के उद्देश्य से गवर्नमेंट ऑफ ग्वालियर की जो है स्थापना की, यानी कि राजघराने के साथ साथ में एक सरकार भी इनके द्वारा जो है बनाई गई थी, याद रखना, जिसको उन्होंने क्या किया, गवर्नमेंट ऑफ ग्वालियर, ठीक है, इसको भी याद रखोगे। प्रशासन को पारदर्शी बनाने के उद्देश्य से दो प्रतिनिधि संस्थाओं का गठन भी किया, ताकि कि भैया जो भी काम रहे उसकी जो है पारदर्शिता बनी रहे, ठीक है, जिसके नाम क्या थे, मजलिस आम और मजलिस खास, ठीक है, मजलिस आम और मजलिस खास, जो कि मेंस में अपन डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना। तो याद रखना भैया इन्होंने जो प्रतिनिधि जो संस्था बनाई थी उन दोनों के नाम भी याद रखना, मजलिस खास और मजलिस खा जो है वो रहेगी आम, ठीक है ना। तो ये दोनों को याद रखना, खास और आम को याद रख लेना, समझ में आ जाएगा, ठीक। इसके अलावा भैया उन्नीस सौ पांच में पृथक सिंचाई विभाग की स्थापना की एवं सिडनी प्रेस्टन की अध्यक्षता में जो है सिंचाई सुविधाओं का व्यापक सर्वेक्षण भी करवाया, ठीक है, नाम भी मिल गया। इसके अलावा हरसी, तिगरा एवं जो है ककेटो बांध का निर्माण इनके द्वारा करवाया गया। इन्हीं के समय है ना राज की तरफ से जो है मुहर्रम मनाने की प्रथा भी इनके द्वारा जो है आरंभ करवाई गई थी, मुहर्रम मनाने की प्रथा। ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, हर एक पॉइंट जरूर याद रखना। माधवराव द्वितीय के समय उन्नीस सौ पांच में जो है भाप से बिजली भी उत्पन्न की गई थी, ये भी कब, उन्नीस सौ पांच में ही की गई। उन्नीस सौ ग्यारह में जॉर्ज पंचम के जो है स्वागत के लिए उन्होंने क्या किया, तो शिवपुरी के जो माधव राष्ट्रीय उद्यान है ना, माधव राष्ट्रीय उद्यान अभी बना है जो, ठीक है, बाद में बना है, मतलब जॉर्ज कैसल भवन का है निर्माण जो है करवाया था माधवराव द्वितीय के द्वारा ही करवाया था। किसके स्वागत में भैया, जॉर्ज पंचम के स्वागत में, कब, उन्नीस सौ ग्यारह में, याद रखेंगे।
ठीक है, इसके अलावा 1904 में ग्वालियर श्योपुर जो है नागौर ट्रेन, जो नैरो गेज ट्रेन का जो है परिचालन भी आरंभ किया। अभी भी आपको जो है ग्वालियर में ये नैरो गेज ट्रेन जो है देखने को मिल जाएगी ना। नैरो गेज ट्रेन का होती है तो छोटी पतली जो पटरी जिसकी रहती है ना, शॉर्ट वाली जो पटरी रहती है वो वाली, ठीक है। जयजी राव जो है कॉटन मिल, ठीक है, बानमोर में सीमेंट फैक्ट्री की स्थापना इन्हीं के समय, रेलवे उपकरण के निर्माण हेतु ग्वालियर इंजीनियरिंग वर्क्स की जो है स्थापना इन्हीं के समय पर हुई है, याद रखोगे। इसके अलावा भैया जून 1925 में पेरिस में इनकी क्या हो गई थी, याद रखना, हत्या करवा दी गई थी इनकी, ठीक है ना। तो इनकी मृत्यु कहाँ हुई थी, पेरिस में हुई थी 1925 में। अगला प्रश्न है, किस शासक के समय ग्वालियर रियासत का विलय भारत संघ में हुआ था? जो ग्वालियर रियासत है भैया भारत संघ में किसके समय मिली थी? माधवराव द्वितीय, जयाजीराव सिंधिया, जीवाजीराव सिंधिया या जानकोजी द्वितीय? तो फटाफट बता दें कि किसके शासनकाल में क्या हो गया था, ठीक है। बंद हो गई ट्रेन भाई। कुछ टाइम पहले मैं गया था, कुछ सालों पहले मैं गया था, हालाँकि ग्वालियर साइड मेरा जाना नहीं हो पाता है, लेकिन उस समय मैंने इस ट्रेन को वहाँ पर देखा था, ठीक है। और इस शहर के अंदर ही चलती थी स्लो, लोग चलती हुई ट्रेन से उतर भी जाते थे, चलती हुई ट्रेन से चढ़ भी जाते थे। हाँ, अभी इंदौर से रतलाम जो लाइन थी नैरो गेज वाली, वो जरूर बंद करके जो है नॉर्मल कर दी गई है, ठीक है। चलिए थर्टीन, किस शासक के समय ग्वालियर रियासत का विलय भारत संघ में हुआ था? माधवराव द्वितीय, जयाजी सिंध, जयाजीराव सिंधिया, जीवाजीराव सिंधिया या जानकोजी द्वितीय? सी आंसर आना चालू हो रहा है सबका, ठीक है। चलिए सी, ठीक है, जीवाजीराव सिंधिया याद रखना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, विजय राजे सिंधिया का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था? यह भी बता दो भैया कि राजमाता का जन्म कहाँ पर हुआ था, सागर में, सतना में, खरगोन में या आपके ग्वालियर में? तो फटाफट बता दो कि विजय राजे सिंधिया, जिनको बाद में राजमाता भी कहा गया है, ठीक है ना, उनका जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था, ठीक है। तो फटाफट बता दें, ऑप्शन क्या है, सागर, सतना, खरगोन या ग्वालियर। चौदहवा क्वेश्चन सी बिल्कुल सबका सही है, थर्टीन का सी बिल्कुल सही आंसर है। फोर्टीन क्वेश्चन है, विजय राजे सिंधिया का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था? सागर, सतना, खरगोन या ग्वालियर? चलिए एक आंसर आ भी गया, फटाफट आंसर देखो आना भी स्टार्ट होगा। सागर आंसर आ रहा है सबका चौदहवें का क्वेश्चन का, ठीक है। सागर बिल्कुल सही आंसर है भैया। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? आपके सागर जिले में हुआ था, सागर से संबंधित है, याद रखना, ठीक है। और ग्वालियर राजधाना घराने में जाकर इनका क्या विवाह भी हुआ था, ठीक है। चलिए जीवाजीराव सिंधिया को समझ लेते हैं भैया, महत्वपूर्ण है, ठीक है। 1948 में जीवाजीराव सिंधिया के समय ग्वालियर रियासत का विलय मध्य भारत में कर दिया गया था, ठीक है। महाराजा जीवाजीराव सिंधिया का विवाह राजमाता विजया राजे सिंधिया से जो हुआ, विजय राजे सिंधिया का जन्म मध्य प्रदेश के सागर जिले में हुआ था, याद रखना। इन्हीं को राजमाता के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना, राजमाता के नाम से याद रखेंगे, ठीक है ना। चलिए।
सुप्रसिद्ध जो है हिंदी लेखिका मृदुला सिन्हा ने एक रानी ऐसी भी, है ना, याद रखना ये टाइटल, एक रानी ऐसी भी के नाम से जो है राजमाता विजया राजे की जो है जीवनी लिखी है। किसके द्वारा लिखी गई, याद रखना, मृदुला सिन्हा। ये भी महत्वपूर्ण है, प्रश्न पूछा जा सकता है कि भैया किसने जो है माता जी या जो है उनका जो है जीवनी लिखी है, ठीक है, राजमाता की। तो एक रानी ऐसी भी टाइटल रहेगा किताब का, लिखी किसने है, मृदुला सिन्हा के द्वारा लिखी गई, जो राजमाता से संबंधित है, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल सही, देखो सोनी लिली ने भेज भी दिया था भैया किताब का नाम एक रानी ऐसी भी, है ना। नवंबर 1936 को जीवाजी राव को जो है महाराजा के पूरे जो है अधिकार सौंप दिए गए थे, याद रखना, ठीक है ना। कब सौंपे गए थे, 1936 में, याद रखना, ठीक है। अप्रैल 1948 में दिल्ली में मध्य भारत के राजाओं के सम्मेलन में 25 रियासतों का जो है संयुक्त संघ बनाया गया, जिसे मध्य भारत का नाम प्रदान किया गया था। मई 1948 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मध्य भारत राज्य के प्रथम राज प्रमुख के रूप में जीवाजी राव सिंधिया को शपथ भी याद रखना दिलवाई थी, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है भैया कि ग्वालियर की संधि अंग्रेजों और किस सिंधिया शासक के मध्य हुई थी? आपकी जो ग्वालियर की संधि है वो किस सिंधिया शासक के मध्य हुई थी अंग्रेजों के साथ में? उस समय सिंधियाओं में शासन कौन कर रहा था? माधवराव सिंधिया थे, जीवाजीराव सिंधिया थे, दौलतराव सिंधिया थे या जयाजीराव सिंधिया थे? फटाफट बता देंगे, फटाफट बताओ भैया, उत्तर भेजो, सभी लोगों को आंसर देना है। लेक्चर पसंद आ रहा है तो शेयर जरूर कर दिया करो, है ना। लिंक चाहो तो भैया आप जो है उसकी लिंक जो है स्टेटस पर लगा लिया करो ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे हमारे साथ जुड़ सकें, ठीक है ना। ग्वालियर की संधि अंग्रेज और कौन से सिंधिया शासक के मध्य हुई थी? माधवराव सिंधिया, जीवाजीराव सिंधिया, दौलतराव सिंधिया या फिर आपके जयाजीराव सिंधिया? फटाफट बताओ तो सबको पता है इसका उत्तर। क्लास अगर ध्यान से देखी है तो बिल्कुल सब इसका उत्तर जानते हैं, डिस्कशन हो चुका है इसके बारे में पहले भी। एक आंसर आया है सी, ठीक है, बाकी सभी लोग उत्तर देंगे, सबने पढ़ रखा है। सी आपका क्या है, बिल्कुल राइट आंसर होगा भैया सी, है ना, पंद्रह का सी बिल्कुल सही उत्तर है आपका। दौलतराव सिंधिया और अंग्रेजों के मध्य हुई थी आपकी ग्वालियर की संधि, अभी थोड़ी देर पहले पूरी हमने पढ़ ली थी, है ना। ये क्या है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है ना। पिंडारियों के विरुद्ध अपनी तैयारी के दौरान गवर्नर जनरल लॉर्ड हेस्टिंग एवं ग्वालियर जो रियासत के शासक थे दौलतराव सिंधिया, इनके मध्य हुई थी 5 नवंबर 1817 को हुई थी, याद रखना, ग्वालियर की आपकी संधि याद रखेंगे आप लोग, ठीक है ना। तो चलिए मित्रों, आज का सेशन हम यहीं पर समाप्त करने वाले हैं। कल एक बजे से दो बजे फिर से आपको आना है, करंट के क्वेश्चन रहेंगे और आपके मध्य जो सॉरी आधुनिक जो इतिहास है मध्य प्रदेश का उसके प्रश्न जो है रहेंगे। साथ में कुछ हम मिक्स क्वेश्चन भी डालना प्रारंभ करेंगे, ठीक है ना, जिससे कि आपकी तैयारी क्या है बहुत सुपर तरीके से हो जाए, ठीक है। तो मिलते हैं, अगर लेक्चर में आपको कोई कमी दिखती है तो बिल्कुल बेफिक्र होकर भैया बता दिया करो, सुधार किया जाएगा प्रॉपर तरीके से। आप ही लोगों के देखा जाए ना तो आप लोगों की निगरानी के हिसाब से लेक्चर तैयार होंगे, याद रखना, ठीक है। तो बिल्कुल मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, जय माता दी।